आज मैं आपको आखों के रोग और आखों को स्वस्थ होने के एकूप्रेशर के पॉइंट और एक आशन भी बिदाने जा रहा हूँ साथियों कैसे आपकी नजर तेज हो जाएगी आखों में पाणी आता है वो ठीक हो जाएगा आखों के खारश होती या अलर्जी है वो ठीक हो जाएगी साथियों देखिये अपने हाथ में ही चुपा हुआ है आखों के रोग और आखों को स्वस्थ रखने के वॉइंट देखिये हाथ के ये पहली दो उंगलियां है इसके बीच में ये जगे है देखिये जगे अपने उंगली से इसको सुबा के टाइम पांच साथ सेकेंड तक क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज रोज दबाएं दूसरा पॉइंट वैहे तो साथ हाथों की सारी उंगलियां आपस में मिक्स कर दें तो आखों के रोग इससे नजर भी तेज होती है और रोग भी ठीक होते है तीसरा पॉइंट हाथों का घर करें देखिए जो और से गरम किया आथों को यह जो उबरा हुआ भाग है इसको अपनी आखों में रख दें साथियो अथेली गरम हो जाएगी आखों पर ऐसे लगेगा जैसे सिकाई हो रही है कितना अजीव विज्ञान है यह आखों की रोचनी तेज होती है आखों के दोनों आखों के कोने दोनों उगलियां से अपने आखें बंद करके हलका हलका क्लॉक्वाइज एंटी क्लॉक्वाइज गुमाना है फिर बाहर के कोने क्लॉक्वाइज एंटी क्लॉक्वाइज साथियो आखे बंद करके पुतलियों के उपर बंद करके दोनों हाथों के clockwise, anti-clockwise हलका बोज डालना ज्यादा नहीं डालना साथियो ये तीन-चार आसन कर लें एकुप्रेशर के पॉइंट डुबालें और मुँपानी भरके आप टप में देख सकते हैं आखों को खोल के पानी का टप भरें और मुँपे पानी भर लें और आखें टप में पूरी खोल के देखें ये तो है एकुप्रेशर के पॉइंट और एक्सर से अब मैं दिखाने जा रहा हूँ, देखना कौन सा आशन है जो आपको आखों की रोशनी तेज कर देगा। साथियो अर्द भुजंग आशन, करदन उठागे आदी कोनिया, बस डाएं देखें, बाएं देखें, उपर देखें, नीचे देखें, लेट जाएं। सांस भरके, सांस रुकी रहें, अर्द भुजंग आशन, नीचे जाएं, ये था अर्द भुजंग आशन, अब देखेंगे पूर्ण भुजंग आशन, दोनों हाथ अपने छाती के नीचे, एक दूसरे के उपर रखने हैं। बाता जमीन पर लगाएं। सांस भरके, पूरी भुज़ाएं सीधी कर दो। उठाएं, सांस भरके, पूरी भुज़ाएं। गर्दन पीछे देखें, दाएं देखें, बाएं देखें, उपर, नीचे, आखे खोल के देखना हैं। इसका दूसरा रूप देखें। अथेलियां, जमीन पर, कंदों के पीछे, कोनिया नीचे, पीछे और कंदों से पीछे रखें। सांस भरके, फिर नाभी तक उपर उठाना है, उठाएं। पूर्ण भुज़ाँगा असन का दूसरा रूप ये भी पूर्ण भुज़ाँगा असन है। जो लोग थोड़ा उमर के अच्छे हैं, तो वो इसको दो-तीन बार सुबा और दो-तीन बार शाम को करें। इस आसन के करने से हमारी आखें बहुत दोशनी तेज हो जाती है। लेकिन इसको दिन में खाली पेट करना है, सुबा खाली पेट जब कर लें, तभी करें। इसको वीडियो अपने साथियों को शेर करें। ज्यादा लोगों किसे पहुँचना चाहिए ये प्रेस्बुक आना चाहिए। धन्यवाज से।